नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. मौसम जो है वो बदल रहा है, मानसून जो है वो खत्म हो रहा है और ठंड की दस्तक जो है वो अब हो रही है। इस बीच बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, मौसम विभाग के हिसाब से अभी बड़ा खतरा जो है वो तूफान का बिहार में मंडरा रहा है। बिहार के साथ साथ झारखंड और ओडिशा, बंगाल और आंध्र प्रदेश तक तूफान का बड़ा खतरा जो है वो अब मंडराने लगा है। उत्तर भारत में मानसून का दौर खत्म होने के बाद अब तूफान का खतरा बढ़ गया है। बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, ओडिशा और आंध्र प्रदेश में सितरंग नाम के तूफान का खतरा है। परेशानी की बात यह है कि बिहार, झारखंड में धान की फसल लगभग तैयार है। किसानों ने काफ़ी मेहनत और पैसे खर्च कर धान की फसल को तैयार किया है। ऐसे में साइक्लोन उनके लिए कड़ी मुसीबत से कम नहीं है। मौसमी बारिश के चुंगल से सीधे चक्रवात की चपेट में आने की संभावना जताई जा रही है। अंडमान सागर के ऊपरी चक्रवाती परिसंचरण के ने आकार लेना शुरू कर दिया है। कुछ मौसम वैज्ञानिक भारत के पूर्वी तट के लिए एक संभावित सुपर साइक्लोन के बारे में चेतावनी दे रहे हैं। हालांकि भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी कि आईएमडी ने कहा है कि ये बताना जल्दबाजी होगा आखिर में क्या होगा, मगर इतना तो तय है कि ओडिशा, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश में 23 से 27 अक्टूबर के बीच बहुत भारी बारिश और तेज़ हवाएं चलने की संभावना है। आईएमडी ने ताज़ा निम्न दबाव क्षेत्र यानी कि एलपीए बनने की पुष्टि जो है वो कर दी है। अगले 24 घंटों में बंगाल की पूर्वी खाड़ी और भारतीय तटों पर की ओर मूव करेगा। बंगाल की खाड़ी में आए साइक्लोन का असर बिहार और झारखंड में दिख सकता है। तेज हवाओं के साथ बारिश होने की पूरी संभावना है। ऐसे में बिहार, झारखंड के किसानों को फसल की चिंता सताने लगी है। धान धान की फसल लगभग तैयार है। ये महीने उसे पकने और कटने का होता है। अगर तूफान का ज़्यादा असर दिखा तो फसलों का तबाह होना तय है। आईएमडी के अनुसार डिस्टर्बेंस जो है वो 22 अक्टूबर तक बंगाल की पश्चिमी खाड़ी के ऊपर तक चक्रवाती तूफान में तेज होने की संभावना है। ग्लोबल फॉरकास्ट सिस्टम और यूरोपियन ECMWF मॉडल दोनों इस बात से सहमत हैं कि तूफान उत्तर की ओर अधिक ट्रैक करेगा। 60 से 70 किलोमीटर प्रति घंटे तक इस तूफान की रफ्तार होगी। अगले सप्ताह मंगलवार तक ओडिशा पश्चिम बंगाल सीमा के पास लैंडफॉल बनाया जाएगा। 25 अक्टूबर तक पश्चिम बंगाल की सीमा से टकराने से पहले अनुमानित ताकत घटकर सिर्फ पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे रह जाएगी। अगर तूफान तेज होकर चक्रवात में बदल जाता है तो इसका नाम सितरंग होगा। ये नाम जो है वो ट्रॉपिकल साइक्लोन के नामकरण के लिए विश्व मौसम विज्ञान विभाग यानी कि डब्ल्यूएमओ के दिशा निर्देशों के अनुरूप थाईलैंड के एक सुझाव पर आधारित है। आईएमडी के प्रमुख मृत्युंजय महापात्रा ने बताया है कि आईएमडी का विस्तारित रेंज पूर्वानुमान 23 अक्टूबर के बाद एक संभावित चक्रवात के डिप्रेशन में विकसित होने की ओर इशारा कर रहा है। हम इस प्रणाली के चक्रवात में तेज होने की संभावना से इनकार नहीं कर रहे हैं, लेकिन यह कहना जल्दबाजी होगी कि यह कितना तेज होगा क्योंकि सर्कुलेशन अभी तक आकार नहीं ले पाया है। बहरहाल हो जो भी, लेकिन खतरा जो है वो बिहार झारखंड तक इस तूफान का दिख सकता है और ऐसे में किसान जो है वो डरे हुए हैं कि कहीं उनकी फसल जो है वो बर्बाद न हो जाए। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.